Welcome दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Ooplar Guru पे। बात कर रहे हैं यहाँ पे आज CRPF रिक्रूटमेंट की, जो कि 2021 में दो हज़ार चार सौ उनचास उनचालीस पदों पर यहाँ पे भर्ती निकली हुई है। अप्लाई कैसे करना है, क्या-क्या करना है, CRPF क्या है शुरू से लेके लास्ट तक, यहाँ पे रिक्रूटमेंट लिंक तक आप जहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, टोटल चीज़ें सभी डेट्स बताने वाले हैं, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है वो बताने वाले हैं, क्या एज होनी चाहिए वो बताने वाले हैं, क्या सैलरी मिलेगी ये बताने वाले हैं। इन चौबीस इन चौबीस सौ उनचास पदों में, उन सौ, चौबीस सौ उनचालीस पदों में जितने भी, सिर्फ एक रैंक नहीं है, अलग-अलग पोस्ट होती है, क्या-क्या पोस्ट होती है वो सारा कुछ यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए वीडियो को ज़रा सा भी स्किप किए बिना वीडियो को यहाँ पे कंप्लीट देखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मगर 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 उससे पहले दोस्तों, यहाँ पे अगर आप हमारे इस चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हुए हैं तो नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबा दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे दबाते वक्त बगल में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दीजिए। हमारे इस चैनल पे कोई भी वैकेंसी निकलती है तो उसका सबसे पहला अपडेट आपको हमारे इस चैनल पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों आगे इस CRPF रिक्रूटमेंट 2021 के और आगे की क्या-क्या है इसमें और क्या-क्या चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। देखिए यहाँ पे CRPF की तरफ से यहाँ पे ये जो 2400 paramedical पदों पर भर्ती निकली है, इसमें आप लोगों को सारी की सारी यहाँ पे जानकारी मिलने वाली है। सबसे पहले अगर सबसे पहले तो आपको इस वेबसाइट का लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया जाएगा, जहाँ पे आप बिल्कुल डिटेल से चीज़ें पढ़ सकते हैं। हालांकि यहाँ पे शुरू से बताने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, लेकिन यहाँ पे शॉर्ट में सारी कुछ सारा कुछ चीज़ें आपको फुल एक्सप्लेन यहाँ पे करने वाले हैं। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि CRPF में ये जो पोस्ट के आप नाम देख सकते हैं, ए आर एक सौ छप्पन, बी एस एफ के तीन सौ पैंसठ पद, CRPF के पंद्रह सौ सैंतीस पद, टी बी पी के एक सौ तीस पद और एस एस बी के दो सौ इक्यावन पद यहाँ पे आपको रिक्त स्थान यानी कि रिक्त खाली मिलेंगे। सैलरी की अगर बात करें तो सैलरी आपको सामने जैसा कि लिखा है कमांडमेंट रुपीज़ सैंतीस हज़ार चार सौ से लेके सड़सठ हज़ार रुपये तक आपको मिलेगा। एग्ज़ाम क्या होता है इसमें, फिजिकल होगा और एग्ज़ाम का प्रोसेस हो, क्या होगा, राइटिंग पहले होगा, उसके बाद फिजिकल होगा अगर आप राइटिंग में पास होते हैं, उसके बाद मेडिकल होगा और उसके बाद इंटरव्यू होगा। तीन चरणों में एग्ज़ाम होता है यहाँ पे दोस्तों, रिटन, फिजिकल जिसको कि मेडिकल भी बोल सकते हैं, रिटन फिजिकल मेडिकल एक साथ निकलता है, उसके बाद इंटरव्यू, उसके बाद सिटीजनशिप। आप इंडिया के निवासी होने चाहिए, नेपाल नहीं, इंडिया के निवासी होने चाहिए।
टोटल वैकेंसी आपके जैसे कि आपको शुरू से पता चल रहा है चौबीस सौ कुछ वैकेंसी निकली हुई है। एज 18 से ऊपर होनी चाहिए। उसके बाद कहाँ तक यहाँ पे अगर आप डॉक्यूमेंट की बात करें तो कहाँ तक पढ़े लिखे होने चाहिए उसकी बात यहाँ पे कर रहे हैं। बहुत ही दोस्तों यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा। जैसे अगर CRPF रिक्रूटमेंट इस बहाली की अगर बात करें तो आपको ट्वेल्थ पास होना आवश्यक है। दोस्तों सिर्फ ट्वेल्थ पास यहाँ पे मांगा जा रहा है। ट्वेल्थ पास अगर आप हैं तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए 45 वर्ड्स की, 45 वर्ड्स की आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए और हिंदी में 20 से 25 वर्ड्स की आपकी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। आपका एज जो है 18 से 25 साल के बीच होना चाहिए। हालांकि इसमें आपको 62 ईयर्स में रिटायर कर दिया जाता है खुद ब खुद। इंडिया के सिटीजन होनी चाहिए। हाइट आपका 170 सेंटीमीटर कम से कम होना चाहिए, यानी कि 170 सेंटीमीटर अगर मान लें तो 5 फुट 6 इंच आप समझ सकते हैं, 5 फुट 7 इंच आप समझ सकते हैं, 5 फुट 7 इंच। चेस्ट आपका इक्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर फीमेल है तो आपकी हाइट एक सौ सत्तावन यानी कि 157 सेंटीमीटर चलेगी। इंटरव्यू की तारीख 13 से 15 सितंबर है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और भी चीज़ें, सारी की सारी चीज़ें बहुत कुछ यहाँ पे बता चुके हैं। आपका जो मेडिकल में क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, उसके बाद आपका रिटर्न में क्या क्या चीज़ें, सारा कुछ यहाँ पे डिटेल दे चुके हैं। रिक्रूटमेंट ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए। यहाँ पे टाइपिंग स्पीड सभी लोग में यहाँ पे मेंटेन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर दोस्त दोस्तों बात करें राइटिंग टेस्ट, यहाँ पे 300 मार्क्स का एग्जाम होगा। उसके बाद फिजिकल यहाँ पे बात करें तो अगर आपने राइटिंग टेस्ट पास कर लिया है तो आप फिजिकल टेस्ट और मेडिकल टेस्ट देने के काबिल हैं और आपके शरीर की जांच होती है, कुछ फिजिकल एक्टिविटी में पास होना पड़ता है। इंटरव्यू की मैं बात करें तो आपके इंटरव्यू में क्या सवाल पूछे जाते हैं, तो अगर आप ऊपर देखें तो ऊपर दी गई एग्ज़ाम से पास होने पर इंटरव्यू के लिए आप काबिल हो, यानी कि इंटर अगर आपने एग्ज़ाम्स पास कर लिए तो आपके पास इतनी नॉलेज है कि आप इंटरव्यू भी यहाँ पे पास कर सकते हैं दोस्तों। तो आपका जो इंटरव्यू से रिलेटेड जीके के सवाल ही पूछे जा सकते हैं, जीके से रिलेटेड आपके सवाल पूछे जाएंगे। उसके बाद अगर बात करें कि क्या-क्या यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगने वाला है आपका, तो दोस्तों यहाँ पे हैरान होने वाली बात नहीं है कि डॉक्यूमेंट बहुत ही कुछ ज़्यादा नहीं लगने वाला है। फ़ोटो आपका लगने वाला है, आपका कैंडिडेट का सिग्नेचर जो कि अप्लाई करने वाले हैं उनका सिग्नेचर, एजुकेशन का सर्टिफिकेट यानी कि आपने जो ट्वेल्थ और या फिर टेंथ पास किया उसकी मार्कशीट, उसका सर्टिफिकेट, प्रोविजनल सर्टिफिकेट या फिर ओरिजिनल सर्टिफिकेट, उसके बाद डोमिसाइल, उसके बाद पैन कार्ड और आधार कार्ड। दोस्तों बिल्कुल भी बहुत कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं है यहाँ पे, कहीं पे भी यहाँ पे आपका नागरिकता या फिर और वैसा कुछ मांग नहीं रहा है। PAN card is the PAN card काफ़ी होता है यहाँ पे। उसके बाद अगर यहाँ पे आप लोग अप्लाई करने वाले हैं तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पे ऑफलाइन अप्लाई होना है दोस्तों, यहाँ पे ऑफलाइन अप्लाई होना है। और कैसे यहाँ पे अगर कंक्लूजन लास्ट में पढ़ें तो दोस्तों आज हम अपनी आर्टिकल की सहायता CRPF क्या होता है यहाँ पे टोटल चीज़ों को इस पर एक्सप्लेन किया गया है और किस तरह से आवेदन करना है। यहाँ पे आवेदन के लिए भी पूरे के पूरे यहाँ पे ऑफलाइन अप्लाई हो रहा है। आप कैसे अप्लाई और कर सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे डायरेक्ट लिंक अवेलेबल है, आपको हमारे लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिलेगा। दोस्तों, अगर आप इससे रिलेटेड कुछ भी चीज़ पूछना चाहते हैं, आपके पास कोई भी यहाँ पे मन में कन्फ्यूजन है, तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं कि कुछ भी आपके पास कोई सवाल है, आपको आपका जवाब भी ज़रूर यहाँ पे दिया जाएगा। और दोस्तों, हमारे इस चैनल पे कोई भी वैकेंसी निकलती है उसका जो है आपको डायरेक्ट वीडियो मिलता है सबसे पहले। तो अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हुए हैं हमारे इस चैनल से, तो नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबा के हमारे चैनल से जुड़ जाएं और सब्सक्राइब करते वक्त बगल में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे ज़रूर क्लिक कर दें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसी कोई भी अपडेट आता है उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।